Hello students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम क्लास एट्थ की सिविक्स का chapter number ten law and social justice वो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, इसके कोई काफ़ी एस्पेक्ट्स हैं जो हम धीरे धीरे एक एक वीडियो में करके पढ़ेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पे एक पहला एक रिकॉल आपको कराया गया है क्लास सेवन्थ के चैप्टर का, जिसमें एक स्टोरी थी शर्ट की कि वो किस किस प्रोसीजर से होकर आती है। ठीक है, हमने वहाँ देखा था कि चेन ऑफ मार्केट्स लिंक करती हैं प्रोड्यूसर को of cotton to the buyer of the shirt in the super market. ठीक है, उसमें क्या होता है कि मार्केट्स मार्केट्स के अंदर ही जब कॉटन बन कॉटन की शर्ट बन के गई तो वो वहीं पे जाके लोगों ने खरीदी, यानी कि एक तरीके का लिंक का काम किया मार्केट ने। तो बाइंग और selling was taking price at every step in the chain. ठीक है, तो जो खरीदना और बेचना है वो सब चीज़ें हो रही थी हर स्टेप पर उस चेन में। ठीक है, तो उसमें से बहुत सारे लोग जो थे वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे, क्योंकि कुछ लोग थे उसके प्रोडक्शन को कर रहे थे, कुछ लोग प्रोडक्शन तो नहीं कर रहे थे, लेकिन वो क्या कर रहे थे, उस शर्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम कर रहे थे या उसमें कुछ उसकी पैकिंग कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं से किसी न किसी तरीके से वो उस शर्ट की वैल्यू को इम्प्रूव करने में, इन्हेंस करने में कुछ ना कुछ काम कर रहे थे, उसके प्रोडक्शन में भी काम कर रहे थे। जैसे स्मॉल फार्मर है, उसने कॉटन उगाया, वीवर्स ने क्या किया, ऑफ इरोड एंड और the workers of the garment export करने वाली फैक्ट्री, फेस्ड एक्सप्लॉयटेशन और an unfair situation in the market. ठीक है, इसमें क्या था, जो वर्कर्स थे गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री के, वो सबने उन्होंने क्या किया कि कुछ एक्सप्लॉयटेशन का सामना किया मार्केट्स में, क्योंकि मार्केट्स हर जगह क्या थी, लोगों की लोगों के लिए क्या थी, एक्सप्लॉयटेटिव थी, यानी कि उनका शोषण कर रही थी। कैसे, whether as workers, consumers and producers. ठीक है, तो किसी न किसी तरीके का एक्सप्लॉयटेशन कई बार वर्कर्स के साथ भी होता है, उनकी डिमांड्स को नहीं देखा जाता, उनकी नीड्स को नहीं माना जाता। और क्या होता है, कंज्यूमर के साथ भी कई बार उनसे हाई प्राइजेस ले लिए जाते हैं, या उनकी उनको वो क्वालिटी नहीं मिलती, या कोई भी इस तरह की चीज़ें होती है जो कंज्यूमर, प्रोड्यूसर या वर्कर्स जो काम करते हैं उन फैक्ट्रीज़ में, उनसे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं। तो कहीं ना कहीं अगर उन प्रॉब्लम्स को ट्रीट ना किया जाए, यानी कि उनको चेक ना किया जाए, तो क्या होता है कि उनका एक्सप्लॉयटेशन होने लगता है, यानी कि उन वो जो काम नहीं करना चाहिए या जो उनके साथ जैसा नहीं होना चाहिए वैसा होने लगता है। That is called exploitation. तो लोगों को इस तरह के एक्सप्लॉयटेशन से बचाने के लिए तो गारमेंट, सॉरी मैंने गारमेंट बोला, गवर्नमेंट है, उसमें कुछ गवर्नमेंट क्या करती है, बचाने के लिए कुछ laws बनाती है। देखिए, हमारे देश में हर तरह की तरह के क्राइम से, हर तरह के एक्सप्लॉयटेशन से बचने के लिए laws हैं, ठीक है, जिससे लोग अपने राइट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो laws क्या करते हैं, वो इंश्योर करते हैं कि कुछ भी अनफेयर प्रैक्टिसेस ना हो मार्केट्स में, यानी कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए जो कि नहीं होना चाहिए, जो अनुचित है मार्केट्स में, ना ही प्रोड्यूसर्स के साथ, ना ही वर्कर्स के साथ और ना ही एंड कंज्यूमर के साथ। ठीक है, तो ये जो लॉ है, लॉ ये काम करता है, क्या काम करता है, सबको फेयर प्रैक्टिसेस दिलवाने का काम करता है, ठीक है। तो अब ये हमारा एक तरीके का इंट्रोडक्शन था। इंट्रोडक्शन के बाद अब हमारा चैप्टर यहाँ से स्टार्ट होता है, उसको हम स्टार्ट करते हैं। अब एक कॉमन मार्केट सिचुएशन आप देखिए, इसमें क्या है, जहाँ पे लॉ बहुत ज़रूरी है। कैसे? This is the issue of workers wages. अब वर्कर्स के वेजेस कितने होने चाहिए, तो उसका इशू है ये, ठीक है। कई बार क्या होता है कि लोग काम तो करवा लेते हैं बहुत सारा वर्कर से, लेकिन उनको उतने वेजेस यानी उनकी मजदूरी उतनी नहीं देते जितनी जितना वो उनसे काम कर, करवाते हैं या जितने के वो हकदार हैं, ठीक है। Private companies, contractors, business persons normally क्या करते हैं, उनको अपना प्रॉफिट ज़्यादा कमाना होता है। तो जब उनको अपना प्रॉफिट ज़्यादा कमाना होता है तो वो क्या करते हैं कि वो कहीं ना कहीं से कॉस्ट कटिंग करते हैं। कॉस्ट कटिंग करने के लिए उनके पास सबसे सॉफ्ट टारगेट क्या होते हैं, वर्कर्स होते हैं। वर्कर्स की सैलरी कम दे देते हैं वो, ठीक है। तो एक तरीके का एक्सप्लॉयटेशन करते हैं वो उनका। तो सोचते हैं कि हमारी जो कॉस्ट जो है प्रोडक्शन की वो कम हो जाएगी और हमको फ़ायदा ज़्यादा होगा, ठीक है। तो प्रॉफिट ज़्यादा कमाने के लिए वो ऐसा करते हैं। In the drive for profits they might deny workers their rights and not pay them wages. For example, कई बार क्या होता है कि वो प्रॉफिट कमाने के चक्कर में वो वेजेस हो सकता है वर्कर्स को ना दें या कम दें। For example, in the eyes of the law, कानून की नज़र में क्या होता है, ये लीगल है, ये रॉन्ग है किसी वर्कर्स को वेजेस ना देना, ठीक है। सबको अगर आपने किसी से काम करवाया है तो आपको उसको मजदूरी देनी ही पड़ेगी, क्योंकि वो भी अपने अपना पेट पालने के लिए, अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए वो काम कर रहा है। अगर उसको कुछ मिलेगा नहीं तो वो काम भी क्यों करेगा, ठीक है। Similarly to ensure that workers are not under paid. Under paid होता है मतलब जितना काम करवाया उससे कम पैसे देना उसको। तो ये भी इंश्योर करना लॉ का ही काम है कि वर्कर्स अंडर पेड ना हो, यानी कि उनको जितने उन्होंने काम किया है, जिसके वो लायक हैं, उतना ही उनको वेजेस भी मिले और उनको फेयरली पेड किया जाए, ठीक है। तो फेयरली पेड करने के लिए गवर्नमेंट हर पर्टिकुलर वर्कर के लिए क्या करती है, एक मिनिमम वेज डिसाइड कर देती है कि इससे कम तो आप दे ही नहीं सकते, ठीक है। तो वो मिनिमम वेज क्या है, ये उसकी एक लेवल है जो उसकी जो आजीविका है, जो उसका डेली की जो उसके खर्चे हैं या जो उसको खाने पीने का खर्चा है, वो सब चलाने के लिए सफिशेंट होना चाहिए, इतना वेज तो होना चाहिए, ठीक है। तो worker has to be paid not less than the minimum wage by the employer. तो अब जो एम्प्लॉयर किसी वर्कर को अपने काम पे रखेगा, किसी भी काम के लिए रखेगा, तो वो जो गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया कि मिनिमम वेज इतना होना चाहिए, ठीक है, इतना उसको काम का खर्च पैसे मिलने चाहिए, तो उस पैसे से कम वो नहीं दे सकता कोई भी एम्प्लॉयर, उससे ज़्यादा दे सकता है पर उससे कम नहीं दे सकता, ठीक है। तो इस तरीके से एक तरीके से उनका राइट को सिक्योर किया है लॉ ने, जो वर्कर्स का राइट है अपने काम की मजदूरी पाना। तो minimum wages are revised upwards every few years. तो क्या होता है, मिनिमम वेजेस कम नहीं करती है सरकार, अब हर साल रिव्यू करती है क्योंकि महंगाई बढ़ जाती है या और चीज़ों के खर्चे बढ़ जाते हैं, तो अकॉर्डिंगली कुछ सालों के बाद उसको रिवाइज़ कर देती है, मिनिमम वेजेस को बढ़ा देती है सरकार, ठीक है।
As with the law on minimum wages, ठीक है, तो जो मिनिमम वेजेस का लॉ सरकार ने बनाया है which is meant to protect workers, ये तो वर्कर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए है। तो हमेशा कुछ ना कुछ laws बने होते हैं जो कि प्रोड्यूसर के इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करते हैं और कंज्यूमर के इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करते हैं कि उनके साथ भी कुछ बेईमानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो क्योंकि सब आफ्टर ऑल सब ह्यूमन है, सबके साथ न्याय होना चाहिए। तो these help ensure that the relations between these three parties, तो तीन पार्टीज़ का रिलेशन आपस में है, प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करता है, वर्कर कुछ काम करता है उस प्रोड्यूस करने में, और कंज्यूमर उसको कंज्यूम करता है किसी प्रोडक्शन को जो भी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो इनके बीच में जो रिलेशन है इसको अच्छा रखने के लिए, इंश्योर करने के लिए इनके भी सबके राइट्स को सिक्योर किया जाता है laws के द्वारा। तो इनको इस तरीके से गवर्न किया जाता है कि कुछ भी एक्सप्लॉयटेटिव ना हो, किसी का भी शोषण ना हो, किसी के साथ भी कुछ गलत ना हो। देखिए इस इमेज में क्या दिखाया गया, workers in a textile mill in Ahmedabad are faced with a great competition from power looms. A majority of the textile mills closed down during 1980s and 1990s. ठीक है, अहमदाबाद मिल्स में कंपटीशन हो गया था पावर लूम्स की वजह से, तो उसमें बहुत सारी मिल्स बंद हो गई थी। Power looms are small units with four six looms. इस तरह के जो लूम्स हैं वो चार छः होते हैं। उसमें ओनर्स क्या करते हैं, ऑपरेट ऑपरेट करते हैं उन्हें them with hired and family labour, ठीक है। तो या तो लेबर को वो हायर करते हैं, अपनी ही फैमिली के लोगों को लगा कर करते हैं। तो it is well known that conditions of work in power looms are far from satisfactory. तो इन पावर लूम्स में वर्कर्स की कंडीशन काफ़ी ख़राब है, तो यानी कि laws भी इनको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है इनके इंटरेस्ट को। नाउ ये एक टेबल आपको दी गई है, इसमें कुछ है, कुछ laws हैं जो relating to the protection of these various interest जो हमने पढ़े थे। कॉलम टू और column three in table one state, ठीक है। ये यहाँ पर लॉ शो किया गया है पहले कॉलम में, दूसरे कॉलम में बताया गया है कि ये क्यों ज़रूरी है, ये लॉ ज़रूरी क्यों है, और तीसरे कॉलम में बताया गया है कि किसका इंटरेस्ट ये लॉ प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो हम इसको पढ़ते हैं, तो आपको अपने समझ से भी कुछ फिल करना है। जैसे कुछ है, minimum wages act specifies that wages should not be below a specified minimum, ठीक है। तो जब मिनिमम वेजेस एक्ट आया, उसने कुछ मिनिमम वेज डिसाइड कर दिया वर्कर्स के लिए। तो ये ज़रूरी क्यों था? क्योंकि कुछ वर्कर्स को फेयर वेजेस नहीं दिए जा रहे थे एम्प्लॉयर्स के द्वारा, तभी ये लॉ बनाना पड़ा, क्योंकि उनको काम की बहुत ज़रूरत थी। वर्कर्स क्या कर रहे थे, बार्गेन नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, और उनको लो वेजेस दिए जा रहे थे और उनको मजबूरी में उसी लो वेजेस में काम करना पड़ रहा था। तो गवर्नमेंट को इंटरफेयर करना पड़ा, ऐसे लॉ क्रिएट करने पड़े कि मिनिमम वेज उनका डिसाइड कर दिया उन्होंने कि अब इससे कम इनको आप नहीं दे सकते। तो इससे किसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हुआ? ये सारे वर्कर्स का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हुआ, पर्टिकुलरली फार्म के लेबरर्स जो हैं, कंस्ट्रक्शन लेबरर्स हैं, फैक्ट्री वर्कर्स, डोमेस्टिक वर्कर्स, जिनकी हालत काफ़ी ख़राब होती है इकोनॉमिकली। सेकेंड है law specifying that there be adequate safety measures in work place, ठीक है। तो ये जो एक्ट है इसमें लॉ क्या स्पेसिफाई करता है कि कुछ सेफ्टी मेजर्स होने चाहिए आ, किसके लिए, इसमें देखिए कुछ आपको कंप्लीट करनी है तो इसको इसको पढ़ के आप कंप्लीट करेंगे। तो इसमें क्या है, सेफ्टी मेजर्स किसके लिए होने चाहिए वर्क प्लेस पे, तो वर्कर्स के लिए होती है obviously. For example alarm system हो, इमरजेंसी एग्जिट हो, ये किसके लिए, वर्कर्स को अगर कोई कुछ मिस हैपनिंग हो जाए तो निकलने के लिए जगह होनी चाहिए, प्रॉपरली फंक्शनिंग मशीनरी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये ज़रूरी क्यों है, क्योंकि कुछ मिस हैपनिंग समटाइम्स हो जाती हैं काम के दौरान जिसमें वर्कर्स को अपनी जान से भी हाथ धोना पड़ जाता है। तो इस तरह के वर्क प्लेस पे अगर कुछ सेफ्टी मेजर्स लिए जाएंगे तो उनकी जान को भी ख़तरा नहीं होगा और वो अच्छे से काम सेफली कर पाएंगे। तो इससे भी वर्कर्स का ही क्या हुआ, इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है law requiring that the quality of goods meet certain prescribed standard, ठीक है। तो जो गुड्स बन रहे हैं फैक्ट्रीज में वो अच्छे स्टैंडर्ड के हों। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है, उनको सेफ्टी स्टैंडर्ड्स का ध्यान रखना चाहिए। क्यों ऐसे इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि कंज्यूमर्स जो थे उनको रिस्क हो जाता था। कई बार क्या हुआ, प्रोडक्ट्स ऐसे पुअर क्वालिटीज़ के आ जाते थे, जैसे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं, फूड मेडिसिन, जिससे उनको यूज़ करके उनकी हेल्थ को नुकसान पहुंच सकता था। तो इससे किसका हुआ, कंज्यूमर्स का, आप लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है law requiring that the prices of essential goods are not high, ठीक है। तो कुछ एसेंशियल चीज़ें ऐसी हैं जिसको आप ख़रीदना बंद नहीं कर सकते, जैसे नमक है, नमक आप ख़रीदना बंद नहीं कर सकते, आटा आप ख़रीदना बंद नहीं कर सकते, तो ये एसेंशियल चीज़ों में आ गई। तो इनको आप हाई इनकी कीमत रखेंगे तो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेटिव चीज़ हो जाएगी। जैसे शुगर है, केरोसिन, फूड ग्रेन्स हैं, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये चीज़ें सबकी आजीविका के लिए, खाने पीने के लिए, अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। तो इससे इंटरेस्ट किसका है, अदरवाइज किसका है, पुअर का, पुअर का यानी कंज्यूमर्स का, क्योंकि हम इनडायरेक्टली अगर वर्कर्स भी है कोई तो वो इनडायरेक्टली कभी ना कभी एक कंज्यूमर भी बनता है, क्योंकि वो भी कुछ चीज़ें खरीदता है अपनी ज़िंदगी को चलाने के लिए। तो इससे इंटरेस्ट किसका होगा, पुअर का, जो कि इसलिए पुअर हमने ये वर्ड बोला क्योंकि हाई प्राइस कौन अफोर्ड नहीं कर सकता, पुअर ही अफोर्ड नहीं कर सकते ना, ठीक है। इसीलिए पुअर का इंटरेस्ट सर्व होता है, इसलिए लॉ बनाया गया है ये। नेक्स्ट है law requiring that factories do not pollute air and water. तो लॉ ऐसा बना कि फैक्ट्रीज जो भी प्रोडक्शन कर रही हैं उसमें एयर और वाटर का पोल्यूशन नहीं होना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि एनवायरनमेंट को काफ़ी नुकसान होता है, उससे फिर बाद में पूरी ह्यूमन कम्युनिटीज़ को होता है नुकसान। तो ये ये सबके लिए है, लॉ फॉर ऑल, क्योंकि ये एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए है। तो इंटरेस्ट इससे किसका सर्व हो रहा है, सबका। Next is laws against child labour in work place, ठीक है। कुछ लोग होते हैं बच्चों से काम करवाते हैं, क्योंकि कुछ फैमिलीज ऐसी होती हैं जो बहुत गरीब होती हैं, अपने बच्चों को पढ़ने नहीं भेजते हैं वो लोग, उनको काम में लगा देते हैं। और चिल्ड्रन की उम्र तो पढ़ाई करने की है, ठीक है, उनको पढ़ाई करें, उनका बचपन ख़राब ना हो, इस वजह से ऐसे laws की ज़रूरत पड़ी कि वो इस तरह के काम ना करें। काम करने की उनकी उम्र नहीं है, ठीक है, उनको अपना बचपन अच्छे से जीने को मिले, डेवलपमेंट उनका अच्छे से हो, पढ़ाई करें और देश के डेवलपमेंट में भी वो अपना योगदान दें। तो इससे किसका इंटरेस्ट सर्व हो रहा है, चिल्ड्रन का। चिल्ड्रन के साथ कोई एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो सकता। Law to form work worker unions and association. कई बार क्या होता है कि वर्कर्स की बार्गेनिंग पावर, अगर वो अकेले अकेले बार्गेन करते हैं, अपनी डिमांड्स रखते हैं किसी एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के आगे, तो वो कंप्लीट नहीं हो पाती। कई बार वो यूनियंस में, एसोसिएशंस में जब मिलके उनका रिप्रेजेंटेटिव बात करता है, ठीक है, एम्प्लॉयर से, तो उनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। उनकी जितने भी इंटरेस्ट हैं, जिस जो उनकी नीड्स हैं, वो अपनी डिमांड्स को आगे रख पाते हैं, ठीक है। अपने आप को ऑर्गेनाइज करके वर्कर्स क्या कर सकते हैं, अपनी कंबाइंड पावर को यूज कर सकते हैं, जिससे कि वो फेयर उनको वेजेस मिले और उनकी वर्किंग कंडीशन भी अच्छी हो। तो इससे किसका हो रहा है इंटरेस्ट सर्व, वर्कर्स का, ठीक है। इस टेबल को हमने फिल कर लिया और समझ भी लिया कि लॉ हमारे क्यों बने, किस वजह से बने और इससे किसका इंटरेस्ट सर्व हो। Next is but merely making laws is not enough, ठीक है। हमने लॉ तो बना दिए लेकिन उसको इम्प्लीमेंट भी तो करवाना है अच्छे से, ठीक है। तो लॉ बनाना ही काफ़ी नहीं है। The government has to ensure that these laws are implemented. Government को इंश्योर करना है कि laws को इम्प्लीमेंट भी किया जाए। इसका मतलब ये है कि लॉ को इन्फोर्स करवाना, उसको लागू करवाना, ठीक है, अप्लाई करवाना। Enforcement becomes even more important, ठीक है। लॉ बनने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसका implementation when the law seeks to protect the weak from strong, क्योंकि अगर किसी स्ट्रॉन्ग इंसान से आपको किसी वीक इंसान को बचाने के लिए लॉ बनाया है तो सबसे पहले उसका इन्फोर्समेंट बहुत अच्छे से करवाना होगा, जिससे कि उस लॉ की इंपॉर्टेंस बने। For instance to ensure that every worker gets fair fair wages, ठीक है। अगर वर्कर को आप चाहते हैं कि उसको फेयर वेज मिले तो गवर्नमेंट को क्या है, रेगुलरली इंस्पेक्ट भी करना चाहिए, ठीक है। जा जा के जैसे इंस्पेक्शन करते हैं ना गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, वर्क की साइट्स पर चल अचानक से चले जाएं और चेकिंग करें कि कितना आप वेज पे कर रहे हो, सारे डॉक्यूमेंट्स देखें, जितने भी रिकॉर्ड्स हैं, या वर्कर से ओरली भी पूछ सकते हैं। इस तरह के इंस्पेक्शंस चलते हैं। अगर उनको कुछ लगता है कि कुछ डिस्क्रिपेंसी है, कुछ गड़बड़ है, तो क्या करते हैं, पनिश कर सकते हैं जो कि लॉ को वायलेट कर रहे हैं, ठीक है। जब वर्कर्स आर पुअर और पावरलेस, ठीक है, जब वर्कर्स खुद ही पुअर हैं, वो अपने लिए नहीं लड़ सकते, पावर नहीं है उनके पास, तो उनकी फ्यूचर अर्निंग खोने का जो डर है और facing reprisals often forces them to accept low wages, ठीक है। उनको डर होता है कि ये नौकरी छोटा बहुत जो थोड़ा बहुत मिल रहा है वो भी चली जाएगी हाथ से, तो ठीक है लो लो वेजेस ही हम ले लेते हैं, ठीक है। एम्प्लॉयर्स ये जानते हैं कि उनकी मजबूरी है काम करना, तो वो अपने शर्तों पे काम करवाते हैं उनसे और अपनी पावर को यूज़ करते हैं वर्कर्स को फेयर वेज ना दे ना देकर और उनको लो वेजेस देकर। इन ऐसे केसेस में लॉ को इन्फोर्स करवाना बहुत ज़रूरी होता है अगर हमने वर्कर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है तो। तो ये लॉ बनाकर उसको इन्फोर्स कराकर और इन लॉ laws को बनाए रखकर, ठीक है, गवर्नमेंट क्या करती है, हर इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करती है, प्राइवेट कंपनीज़ की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करती है और social justice दिलवाती है लोगों को। बहुत सारे जो laws हैं वो फंडामेंटल राइट्स पे ही बेस्ड हैं, ठीक है, जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी की है हर सिटीज़न को, ठीक है।
तो फॉर इंस्टेंस जैसे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ये है फंडामेंटल राइट हमारा। इसमें कोई ज़बरदस्ती काम नहीं करवा सकता उसको लो वेजेस पर, और कोई बॉन्डेज नहीं रख सकता, यानी बंधुआ मजदूरी। जैसे एक इंसान को ना हमेशा अपने पास रख लेता है कि तू कहीं जा नहीं सकता, हमारे यहाँ ही काम करेगा, जैसी कंडीशन में हम काम करवाएंगे वैसे ही करेगा, that is called bonded labour, ठीक है, वो नहीं करवा सकते। और इसी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में ये भी कहा है कि कोई भी चाइल्ड जो चौदह साल से कम की एज का है उसको फैक्ट्री वर्क्स में, माइंस में और इस तरह के हैजार्डस एम्प्लॉयमेंट में जिसमें बहुत खतरा हो, जान को खतरा हो, उस ऐसे कामों में नहीं लगाया जा सकता, ठीक है। तो how are these laws play played out in practice, तो अब ये लॉ किस तरीके से प्रैक्टिस में आते हैं, ठीक है, टू what extent. अगर हम देखें कि लॉ क्या सच में इन्फोर्स हो पाए हैं, किस हद तक इन्होंने social justice दिलाया है लोगों को, तो these are some of the questions. तो इस चैप्टर में अब हम इस तरह के क्वेश्चंस को ही देखने की कोशिश करेंगे। तो अगले वीडियो में हम इसको कवर करते हैं, इस वीडियो में अभी इतना ही, ठीक है। तो बने रहिए इसी चैप्टर में। Thank you so much for now. इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.